जल ही जीवन है पानी हम सभी की एक ऐसी basic need है जिसका और कोई alternate option नहीं है पानी को आप कैसे replace करेंगे हमारे लिए पानी पीने की मशक्कत बस नल घुमाने जितनी है पर आज भी भारत में कई समुदाय ऐसे हैं जिने साफ पीने का पानी नहीं मिलता उन्हें या तो मीलों दूर से पानी लाना पड़ता है या पास से ही जो गंदा पानी है उसका इस्तेमाल करना पड़ता है हमारी मीडिया भी सिर्फ समस्या गिनवाती है और कभी कोई solution नहीं देती विशु बैंक कहता है कि अगले दो साल में भारत के कई बड़े शहर बूंद बूंद पानी को तरस रहे होंगे ये देखकर और सुनकर हमें बुरा लगता है तो हम भी बस सोशल मीडिया पर एक लिंक शेयर करके अकसर ऐसी समस्याओं के बारे में भूल जाते हैं लेकिन शबनम, ब्रमजीत और शंकरलाल ने अपने शेत्र में इस समस्याओं का हल ढूंडने का निन्ने लिया है सबसे पहले इन तीनों ने समस्याओं के ऊपर अपने समुदाये के लोगों के साथ मिलकर एक वीडियो बनाया चार माय से सरकारी हेंटपम खराब था जिस पर मैंने एक वीडियो बनाया उस वीडियो में समस्या की पूरी जानकारी और समस्या से प्रभावित लोगों के इंटर्व्यू डाले। लेकिन समस्या का हल सिर्फ वीडियो बनाना नहीं है। ये वीडियो उन लोगों तक पहुचना भी चाहिए जो इस समस्या का हल कर सकें। साथ ही समुदाय के लोगों को अपने पीने के पानी के हग के लिए जागरुक करना भी जरूरी है। इसलिए समस्या का वीडियो बनने के बाद इस वीडियो को जगे जगे पर स्क्रीन किया गया और समुदाय को पुत्साहित किया गया कि वो अपनी समस्याओं को कैसे सरकारी अफसरों तक लेकर जाएं। शबनम, ब्रमजीत और शंकरलाल ने सरकारी दफ्तरों के कई चक्कर काटे, अपने वीडियो को एविडेंस या साक्ष के रूप में अधिकारियों को दिखाया, या चिकाएं भरी, पर ये सब उन्होंने अकेले नहीं किया, अपने समुदाय के साथ किया, उनके वीडियो यू पिछले दस सालों से एक ही हैंड पंप पे सीला देवी सहीत कुल छे सोल दलित परिवार के लोग पानी की समस्या से परिशान थे, जिसको लेकर पिछले तीन महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई ये करना आसान तो नहीं था, लेकिन बहुत मुश्किल भी नहीं था, अगर समुदाय साथ हो, तो साथ मिलकर अपनी समस्याओं के हल खोजे जा सकते हैं झाल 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 झाल